हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi IAS में एक बार फिर स्वागत है आप सभी का। यहाँ पर आज आपका एक नई सीरीज मैं शुरू करने वाला हूँ, ठीक है, उत्तर प्रदेश स्पेशल। देखिए, हर चीज़ का जितने भी आपका घटना चक्र है, पूर्वावलोकन, सभी चीज़, सभी का वो हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइड कर पाना थोड़ा सा नामुमकिन है, ठीक है, क्योंकि सभी को लिखना फिर आपके लिए लाना, ठीक है, थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, ठीक है। इसीलिए हमने ये सोचा है कि जितने भी उत्तर प्रदेश का जो पूर्वावलोकन होगा इसको हम पूरी तरह से ये क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में करवा देंगे, ठीक है। तो इसका हम चलते हैं इस फॉर्म में करते हैं, ठीक है। यहाँ पर लगभग इसका पाँच से छः लेक्चर ही आएगा, ठीक है, क्योंकि पाँच से छः लेक्चर में ही पूरा ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, इसके आप वो देख लीजिए यहाँ पर मैं कैसे करवाने वाला हूँ। यहाँ पर जितनी भी मैंने करवाऊँगा यहाँ पर आपको क्वेश्चन, सिर्फ क्वेश्चन तो एक जरिया है, उसके थ्रू मैं कई फैक्ट बताऊँगा जो आपके पेपर में आने की प्रबल संभावना रहेगी, ठीक है। पिछला वीडियो हमारा देख लीजिए, ये उत्तर प्रदेश स्पेशल का आर ओ आर ओ में सभी क्वेश्चन हमारे ही वीडियो से आए हैं। जाके प्लेलिस्ट में वीडियो पड़ा है उत्तर प्रदेश स्पेशल मैराथन का, वहाँ से देख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे बड़ी खासियत ये होगी, यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन मैं करवाऊँगा, ठीक है, सब कुछ मैप से करवाऊँगा। मैप आपको पूरी तरह से रटा दूँगा। आप मेरे साथ इस पाँच छः लेक्चर में जुड़ जाइए, पूरी तरह से आपको उत्तर प्रदेश स्पेशल, स्पेशल मैं रटाने वाला हूँ, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में, चाहे वो आपके जीआईसी में पूछे गए, चाहे आर ओ आर ओ में, चाहे पीसीएस में, कहीं भी जो पूछे गए हैं वो क्वेश्चन करवाएंगे यहाँ पर। तो चलते हैं, अब हम शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हम क्या कह रहा है, जो लोग नए होंगे जिनको वो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में उत्तर प्रदेश का कितना भौगोलिक प्रतिशत है? तो बताइए उत्तर प्रदेश का कितना भौगोलिक प्रतिशत है। क्षेत्र, पहले क्षेत्रफल याद होना चाहिए कि कितना आपका क्षेत्रफल है उत्तर प्रदेश का। तो उत्तर प्रदेश का पूरा क्षेत्रफल अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल है दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। इसको याद रख लीजिएगा, ठीक है, कि दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर पूरे उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल है। दूसरी चीज़ क्या याद करेंगे, ये पूछ रहा है कितना प्रतिशत है भारत के क्षेत्रफल का। तो भारत के क्षेत्रफल का कितना परसेंट है, ये सात दशमलव तीन तीन परसेंट है। कितना परसेंट है, सात दशमलव तीन तीन परसेंट। तो ये आपका पहला वाला आंसर सही हो जाएगा। अब यहाँ पर देखते हैं एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जो उत्तर प्रदेश की सीमाएँ हैं कितने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश से लगती है। जब आपसे पूछा जाए राज्य प्लस केंद्र शासित प्रदेश, अगर पूछा जाए राज्य प्लस यूटी दोनों मिला के अगर पूछा जाए तो ये आंसर नौ होगा। सिर्फ अगर राज्य से पूछा जाए कितने होंगे तो सिर्फ राज्य से कितने होंगे, आठ होंगे, ठीक है, आठ। तो अगर पूछा जाए कितने राज्यों से मिलती है उत्तर प्रदेश की सीमा, आठ राज्यों से मिलती है। अगर राज्य और यूटी दोनों पूछ लिया जाए तो ये नौ राज्यों से मिलती है। अब चलते हैं हम यहाँ पर देखते हैं कौन-कौन से राज्य मिलता है। अब देखिए यहाँ पर जो ऊपर दिख रहा है सहारनपुर का एरिया ऊपर वाला, ये किसके मिलता है, ये हिमाचल प्रदेश से मिलता है, ठीक है। पूरी तरह से मैं मैप से करवाने वाला हूँ आपको उत्तर प्रदेश। अब इस साइड में देखेंगे हरियाणा से मिल रहा है तो एक नंबर पे ये हो गया, ठीक है। दूसरे नंबर पे हरियाणा हो गया, अभी मैं गिनाता हूँ देखिए। तीसरे, अभी देखिए दिल्ली को छोड़िए, पहले हम राज्य देखते हैं, ठीक है। राज्य में तीसरे स्थान पे कौन आ जाएगा, इधर से चल रहे हैं राजस्थान आ जाएगा, ठीक है। देखते रहिए राजस्थान आ रहा है। मध्य प्रदेश तो पूरा बुंदेलखंड ही टच कर रहा है, तो ये चौथे नंबर पे आ जाएगा आपका। अब देखिए पाँचवें नंबर पे कौन सा आ जाएगा, तो पाँचवें नंबर पे आ जाएगा ये नीचे यहाँ पर जो इस दिख रहा है ये वाला, ये आपका छत्तीसगढ़ दिख रहा है, ठीक है। छत्तीसगढ़ आ जाएगा किसमें, पाँचवें नंबर पे आ जाएगा। छठे नंबर पर कौन सा आ जाएगा, झारखंड आ जाएगा, ठीक है। झारखंड सिक्स नंबर पे आ जाएगा। सातवें नंबर पे कौन सा आ जाएगा, ये आपका बिहार आ जाएगा, ठीक है। याद रखेंगे सातवें नंबर पे कौन सा आ जाएगा, बिहार आ जाएगा। और आठवें नंबर पे कौन आ जाएगा, यहाँ उत्तराखंड, इसको छोड़ दिए थे, इसको उत्तराखंड याद रख लीजिए, चाहे इधर से उत्तराखंड लेके चलिएगा, ठीक है। तो उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, ये क्या है, ये आपके आठ राज्य टच करते हैं। अब दिल्ली देखिए, दिल्ली यहाँ पर आपका टच कर रहा है, ठीक है, थोड़ा सा, ठीक है, तो दिल्ली यहाँ पर टच कर रहा है। तो इतना आपको याद रखना होगा कि हमारा क्षेत्रफल सात दशमलव तीन तीन पूरे देश का है, दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर, नौ राज्य और यूटू से आठ सिर्फ राज्यों से। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर लिखा गया, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस ऐतिहासिक स्मारक से जुड़वा मछली का राज्य चिन्ह अंगीकृत किया है? तो इसका दर, आंसर क्या होगा, रूमी दरवाज़ा। याद रखेंगे इसका आंसर क्या होगा, रूमी दरवाज़ा। अब रूमी दरवाज़ा है कहाँ, तो रूमी दरवाज़ा यहाँ पर देखिए, ये है आपका रायबरेली के पास लखनऊ पड़ता है, ठीक है, यहाँ पर है रूमी दरवाज़ा, ठीक है। अब पूछ सकता है रूमी दरवाज़ा को किसने बनवाया था, तो रूमी दरवाज़ा को किसने बनाया था, आसफुद्दौला ने बनवाया था। याद रखेंगे आसफुद्दौला ने बनवाया था। मैं लिख देता हूँ आसफ उद्दौला, ठीक है, आसफुद्दौला ने रूमी दरवाज़ा को बनवाया था। कब बनवाया था ये भी पूछ सकता है। सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में रूमी दरवाज़ा को बनवाया गया था आसफुद्दौला के द्वारा। यहीं से जो मछली, दोनों मछली, एक इधर से मछली है, एक इधर से मछली है, दोनों मछलियाँ कहाँ से ली गई हैं? मतलब वो मतलब जो राजचिन्ह होता है वो जुड़वा मछली का, वो कहाँ से लिया गया है? इसी रूमी दरवाज़ा से लिया गया है, याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पर देखते हैं, उत्तर प्रदेश निम्नलिखित में से कौन सा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो यहाँ पर आपका हापुड़ सबसे छोटा जिला है, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं हापुड़ कहाँ है। ये देखिए मेरठ के नीचे, गाजियाबाद के पीछे, ठीक है, ये है हापुड़, ठीक है। हापुड़ क्या है? सबसे छोटा जिला है। अब पूछेंगे हापुड़ जब सबसे छोटा जिला है तो सबसे बड़ा जिला कौन सा है? इसमें आपको दिख रहा होगा सबसे बड़ा जिला कौन सा है, लखीमपुर खीरी, ठीक है, याद रखेंगे लखीमपुर खीरी सबसे बड़ा है, याद रखेंगे सबसे बड़ा जिला कौन सा है, लखीमपुर खीरी है। और सबसे छोटा कौन सा है, हापुड़ है, ठीक है, सबसे छोटा। अब यहाँ पर आपसे एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि जो ये आपका सिद्धार्थ नगर है, इसका मुख्यालय कहाँ है? सिद्धार्थ नगर का मुख्यालय कहाँ है? नौगढ़ है, ठीक है, नौगढ़ पूछा गया है, ठीक है। संत कबीर नगर का पूछा गया है, खलीलाबाद है, याद रखेंगे खलीलाबाद संत कबीर नगर का मुख्यालय है, ठीक है, ये इतना याद रखेंगे। अब चलते हैं यहीं एक फैक्ट और हम बताते हैं। आपके आर ओ आर ओ दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया था कि नेपाल से कितने ज़िले लगते हैं, कि नेपाल से कितने ज़िले लगते हैं ये बताइए। तो नेपाल से कितने ज़िले साझा करते हैं, तो हम चलते हैं यहाँ पर देखते हैं कितने ज़िले नेपाल से साझा करते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अभी आप खुद ही बताएंगे क्योंकि मैप के थ्रू पढ़ने का अलग ही अंदाज होता है, अलग ही इंटरेस्ट आता है। पीलीभीत ये है आपका नेपाल है। अब देखिए यहाँ पर कौन-कौन से ज़िले, यहाँ लिखा है पीलीभीत, थोड़ा सा थोड़ा सा ब्लर आ रहा होगा मैप, लेकिन मैं पढ़ देता हूँ। यहाँ है पीलीभीत, तो पीलीभीत ये देखिए पीलीभीत लगा है। लखीमपुर खीरी जो सबसे बड़ा जिला है ये भी नेपाल के साथ सीमा साझा करता है। यहाँ पर कौन सा है, बहराइच है, बहराइच भी नेपाल के साथ सीमा साझा करता है। श्रावस्ती है, नेपाल के साथ सीमा साझा करता है। बलरामपुर है, नेपाल के साथ सीमा साझा करता है। बहुत बार आपके ऑप्शन में बस्ती दिया रहता है, बस्ती यहाँ देखिए यहाँ पर जा रहा है, ये नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता है। सिद्धार्थ नगर, सिद्धार्थ नगर जब पढ़िए तो नौगढ़ इसका मुख्यालय पढ़िए क्योंकि कई बार आया है। ये सिद्धार्थ नगर नेपाल के साथ सीमा साझा करता है? महाराजगंज नेपाल के साथ सीमा साझा करता है। तो इतने ज़िले सा, सीमा साझा करते हैं। पूछ सकते हैं कितने ज़िले हो गए हैं, तो सब मिला के कितने, एक बार गिनते हैं। एक ज़िला ये हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया, छः हो गया, सात ज़िले। ठीक है, तो सात ज़िले क्या हैं, नेपाल के साथ साझा करते हैं। मैं चाहता तो ऐसे सात लिख देता और आगे बढ़ जाता, लेकिन मैं यहाँ पर गिन रहा हूँ तो आपको वहाँ दिमाग में क्लिक कर देगा कि हाँ हमने गिना था यहाँ पर। ठीक है, तो ऐसे ही पढ़ने की आदत डालिए, थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन याद हो जाएगा आपको। तो एक बार फिर देखिए, हाँ ये एक बार यहाँ क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, कुशीनगर। कुशीनगर नेपाल से सीमा साझा नहीं करता है क्योंकि ऊपर महाराजगंज आ जाता है। ठीक है, तो एक बार फिर देखते हैं, पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच है, श्रावस्ती है, ये बलरामपुर है, सिद्धार्थनगर है, महाराजगंज है, ये नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं। सात आपने ज़िले हैं जो नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पर देखते हैं वही क्वेश्चन आ गया, आर ओ आर ओ दो हज़ार इक्कीस में देखिए क्वेश्चन आ गया, हम बोल ही रहे थे वही आ भी गया क्वेश्चन। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता है? कौन सा उत्तर प्रदेश का जनपद है जो नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता है? तो ऑप्शन में क्या दिया है, कुशीनगर। यही बार बार देता है, कुशीनगर और बस्ती बहुत बार देता है। ठीक है, ना बस्ती साझा करता है ना कुशीनगर साझा करता है। ठीक है, एक बार हम फिर देखते हैं। ठीक है, हम देखते हैं, ये देखिए पीलीभीत। देखिए मेरी आदत है मैं बार बार पढ़ाता हूँ, बार बार लिखता हूँ, चाहे वही क्वेश्चन रिपीट हो तब भी मैं बार बार लिखता हूँ। पीलीभीत है, लखीमपुर खीरी है, बहराइच है, ये देखिए बहराइच है ताकि आपको याद हो, श्रावस्ती है, बलरामपुर है, सिद्धार्थनगर है, ये महाराजगंज है। ये सात ज़िले हैं जो आपके किसके साथ, नेपाल के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। ठीक है, ये कुशीनगर देखिए, कुशीनगर यहाँ नीचे है, कुशीनगर नहीं करता है। ठीक है, ये याद रखेंगे। तो ये कुशीनगर यहाँ पर आंसर होगा, कुशीनगर नहीं करता है। ठीक है, अब चलते हैं यहाँ पर देखते हैं उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह में क्या नहीं है। तो उत्तर प्रदेश के राजकीय चिन्ह में अभी हम मछली पढ़े हैं। मछली हमने क्या पढ़ा है, तो हमने मछली का पढ़ा है कि ये कहाँ से इसका लिया गया है, ये राज्य चिन्ह ये रूमी दरवाज़ा से लिया गया है, रूमी दरवाज़ा। अब पूछेंगे रूमी दरवाज़ा है कहाँ, तो रूमी दरवाज़ा लखनऊ में है, याद रखिएगा। रूमी दरवाज़ा कहाँ पर है, लखनऊ में है। किसने बनवाया था रूमी दरवाज़ा को, नवाब आसफुद्दौला ने बनवाया था। ठीक, किसने बनाया था, नवाब आसफुद्दौला ने बनवाया था। ठीक है, कब बनवाया था? सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में बनवाया था। कितना? सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। देखिए मछलियाँ तो हैं, ठीक है, इसमें धनुष भी हैं, ठीक है, तीर भी हैं, मोर नहीं है। याद रखेंगे इसमें मोर नहीं है, मछलियाँ हैं, धनुष हैं, तीर हैं, लेकिन मोर नहीं है। अगर आप देखना चाहते हैं तो चलिए मैं दिखा भी देता हूँ आपको। ये देखिए यहाँ पर मछली दिख रही है आपको, ठीक है, दो मछलियाँ हैं। ये कहाँ से लिया गया है? रूमी दरवाज़ा से लिया गया है। ये तीर दिख रहा है और ये धनुष दिख रहा है, तीन ही चीज़ इसमें दिख रहा है, ठीक है। तो याद रखेंगे सिर्फ तीन ही चीज़, वो मछली, एक तीर, एक धनुष, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी क्या है? तो उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी क्या है? उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी सारस है। याद रखेंगे सारस उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है। आप न्यूज में सुने होंगे एक व्यक्ति थे जो क्या किए थे, वो सारस को मतलब पाल रहे थे, तो गवर्नमेंट ने उसको क्या किया, जंगलों में छोड़ने का निर्णय लिया था, ठीक है। तो सही है, क्योंकि किसी को इस प्रकार के जानवर को नहीं पालना चाहिए, उनको छोड़ ही देना चाहिए जहाँ पर उनका अस्थायी निवास है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, हम क्या देख लेते हैं एक बार कि कौन से राज्य मतलब ज़िले हैं जो नेपाल से बॉर्डर साझा करते हैं। पीलीभीत है, लखीमपुर खीरी है, बहराइच है, श्रावस्ती है, बलरामपुर है, सिद्धार्थनगर है, महाराजगंज है, ठीक है। सात बॉर्डर शेयर करते हैं, सात ज़िले नेपाल से, ठीक है। चलते हैं हम नेक्स्ट देखते हैं। उत्तर प्रदेश का न्यूनतम क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है? अब देखिए यहाँ पर क्या है, आपको हापुड़ नहीं दिया है तो आपको पता होना चाहिए कौन सा जनपद है जो न्यूनतम क्षेत्रफल वाला है। तो कौन सा जनपद होगा जो न्यूनतम क्षेत्रफल वाला होगा, तो बताइए। तो यहाँ पर पहले हम सबका देख लेते हैं। पहले किसका देखेंगे, संत कबीर नगर। तो संत कबीर नगर का जो क्षेत्रफल एरिया वर्ग है कितना है, क्योंकि एक हज़ार छः सौ छियालीस वर्ग किलोमीटर है। अब अंबेडकर नगर का देख लेते हैं, दो हज़ार तीन सौ पचास वर्ग किलोमीटर है। कितना है, दो हज़ार तीन सौ पचास वर्ग किलोमीटर है, ठीक है, मीटर नहीं वर्ग किलोमीटर, ठीक है, वर्ग किलोमीटर, ठीक है। अब देखिए गौतम बुद्ध नगर का कितना है, तो गौतम बुद्ध का नगर का बारह सौ बयासी वर्ग किलोमीटर है, ठीक है, वर्ग किलोमीटर है। अब देखिए कानपुर का कितना है, तो कानपुर का है तीन हज़ार एक सौ पचपन वर्ग किलोमीटर। तो आपको पता होना चाहिए किसका सबसे कम है, तो किसका सबसे कम है, गौतम बुद्ध नगर का सबसे कम है, ठीक है। यहाँ पर देखिए गौतम बुद्ध नगर कहाँ है, ये देखिए यहीं पर है गौतम बुद्ध नगर। पूछा जाए नोएडा या ग्रेटर नोएडा किस ज़िले में पड़ते हैं, तो नोएडा और ग्रेटर नोएडा गौतम बुद्ध नगर ज़िले में पड़ते हैं, ठीक है। तो ये आपको आंसर क्या होगा, बी वाला हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं कहाँ पे क्वेश्चन आया, दो हज़ार पाँच में प्री में आया है यूपीपीसीएस के, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं सबसे छोटा जिला कौन सा था? सब, सबसे छोटा जिला हमने क्या बताया है? हापुड़ बताया है। सबसे बड़ा जिला कौन सा बताया है? लखीमपुर खीरी बताया है सबसे बड़ा जिला। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ लिखा गया उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक और सबसे कम क्षेत्रफल वाले जनपद कौन से हैं क्रमशः। सबसे कम और सबसे पहले अधिक पूछा है, इसके बाद सबसे कम पूछा है कौन से जनपद हैं। तो सबसे लखीमपुर खीरी सबसे क्या है? अधिक है। तो अभी हमने कहा है जो लखीमपुर खीरी है तो ये सबसे अधिक जनपद वाला है। अब यहाँ पर क्या है, संत रविदास दिया है, क्योंकि ये पे मतलब उस समय जब ये था तब ये नहीं था, ठीक है, मतलब वो हापुड़, तो हापुड़ क्या है, हापुड़ यहाँ संत रविदास नगर है, तो ये भी लिख दीजिए संत रविदास। सबसे बड़ा खीरी है और यहाँ पर जो ऑप्शन में दिया है सबसे छोटा क्या है, संत रविदास नगर। इसको भदोही भी बोलते हैं, याद रखेंगे भदोही, ठीक है। लेकिन सबसे छोटा प्रेजेंट टाइम में कौन है, हाप ये है। इस भदोही का एरिया अगर देखा जाए एक हज़ार पंद्रह वर्ग किलोमीटर है, और हापुड़ का एरिया देखा जाए कितना है, तो हापुड़ का एरिया 660 वर्ग किलोमीटर है, ठीक है, ये याद रखेंगे। तो खीरी सबसे बड़ा, सबसे छोटा रविदास नगर यहाँ पर ऑप्शन में। यहाँ पर बताइए उत्तर प्रदेश के निम्न जनपदों में से किस एक को अंतर्राष्ट्रीय सीमा स्पर्श नहीं करती? कौन सा एक जनपद है जिसको अंतर्राष्ट्रीय सीमा स्पर्श नहीं करती? अंतर्राष्ट्रीय मतलब क्या कहना चाह रहा है कि नेपाल के साथ सीमा स्पर्श नहीं करती। अब देखिए यहाँ पर पहला बलरामपुर ऑप्शन दिया गया है, तो बलरामपुर तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा स्पर्श करती है। दूसरा क्या दिया है, श्रावस्ती। श्रावस्ती भी करती है कि नहीं? ये देखिए श्रावस्ती भी कर रही है। तीसरा कौन दिया है, पीलीभीत। पीलीभीत देखिए पीलीभीत भी कर रही है, ये देखिए पीलीभीत ये भी यहाँ कर रही है, ठीक है। कौन दिया है, बस्ती। तो अभी हम कहें बस्ती और कुशीनगर यही बार बार पूछा जाता है, क्योंकि इधर श्रावस्ती है और इधर महाराजगंज को कुशीनगर रोक लेता है। लोग सोचते हैं यहाँ पर है लेकिन नहीं है, ठीक है। तो बस्ती को, बस्ती यहाँ देखिए पढ़ रहा है, बस्ती को स्पर्श नहीं करती अंतर्राष्ट्रीय सीमा, ठीक है, डी वाला आपका सही हो जाएगा। अब देखिए क्षेत्रफल की दृष्टि से यूपी का भारत में कौन सा स्थान है? तो यूपी का भारत में देखिए जब ये क्वेश्चन आया था तो उस समय जो तेलंगाना और आंध्र प्रदेश का मतलब जो डिवाइड हुआ वो नहीं हुआ था, तो उस समय क्या था, उत्तर प्रदेश का पांचवा स्थान है। लेकिन अभी उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है, फोर्थ स्थान है, ठीक है, उत्तर प्रदेश का फोर्थ स्थान है, यहाँ पर पाँचवें के स्थान पर चौथा कर लीजिए, ठीक है। अब कौन कौन से पहले स्थान पर हैं, तो पहले स्थान पर कौन कौन से हैं, तो पहला स्थान पर है राजस्थान, याद रखेंगे राजस्थान पहले स्थान पर है। दूसरे स्थान पर कौन सा है, दूसरे स्थान पर एमपी है, ठीक है। तीसरे स्थान पर कौन सा है, तो महाराष्ट्र तीसरे स्थान पर है। चौथे स्थान पर अपने उत्तर प्रदेश का नाम आता है, ठीक है, याद रखेंगे। तो राजस्थान, एमपी, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश ये स्थान आता है, ठीक है।
चलते हैं नेक्स्ट। कितने देखिए कितने राज्यों से सीमा साझा कर, मतलब ये कितने राज्यों से हमारा ये जो उत्तर प्रदेश से सीमा साझा करता है, आठ राज्यों से और एक यूटी से करता है, ठीक है, ये याद रखेंगे। हर चीज़ को आपको याद रख के चलना पड़ेगा, ठीक है, यू क्योंकि बार बार समय कम है, ठीक है, आपके पास। यहाँ पर देखिए यूपी के निम्नलिखित जनपदों में कौन उत्तरांचल, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश के साथ सीमा बनाता है? कौन बनाता है? ये कह रहे हैं जनपदों में कौन उत्तरांचल के साथ, उत्तरांचल मतलब उत्तराखंड की बात कर रहे हैं, ठीक है। हरियाणा मतलब, मतलब हरियाणा मतलब हरियाणा ही, हिमाचल प्रदेश के साथ सीमा बनाता है, तो वो कौन सा आपका जनपद है, तो वो कौन सा जनपद है बताइए जो बनाता है। तो ये देखिए हम मैप में देखते हैं, ये देखिए अगर हम सहारनपुर की बात करते हैं, यहाँ पर सहारनपुर क्या है, इधर हरियाणा है, यहाँ उत्तराखंड है, और इस साइड ऊपर जो पड़ता है उत्तर ऊपर क्या है, हिमाचल प्रदेश पड़ता है, ठीक है। तो हरियाणा, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश तीनों के साथ सीमा कौन बना रहा है, सहारनपुर बना रहा है। कौन सा बना रहा है, सहारनपुर बना रहा है। तो यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो याद रखेंगे यहाँ पर आंसर क्या होगा, सहारनपुर, जो किसके किसके साथ, उत्तरांचल के साथ मतलब उत्तराखंड के साथ, हरियाणा के साथ, हिमाचल प्रदेश के साथ सीमा बनाता है। यूपीएससी हेल्थ इंस्पेक्टर में क्वेश्चन आया हुआ है। अब देखिए यहाँ पर कह रहे हैं उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी शहर निम्नलिखित में से कौन है? उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी था शहर। अब मैप में हम देखते हैं, यहाँ पर अगर हम एक लाइन ड्रा करते हैं ऐसे, ठीक है, ऐसे एक लाइन ड्रा करते हैं तो सबसे पूरब में कौन सा जा रहा है, ये बलिया जा रहा है, ठीक है। तो बलिया क्या है, सबसे पूर्वी शहर है। पूर्वी शहर क्या है, सबसे पूर्वी मतलब सबसे ईस्ट में कौन सा शहर है, तो सबसे ईस्ट में बलिया है, ठीक है। और अगर हम पूछते हैं सबसे मतलब सबसे पश्चिम में कौन सा है, तो सबसे पश्चिम में कौन सा है, अगर यहाँ पर एक लाइन ड्रा करते हैं तो यहाँ पर शामली आ जाता है। सबसे पश्चिम में शामली है, सबसे पूरब में कौन सा है आपका, ये बलिया है। तो ये दोनों याद रखेंगे, ठीक है, पूरब पश्चिम, ठीक है। तो याद अब देखिए ये पूछ सकता है कि सबसे उत्तरी कौन है और सबसे दक्षिणी कौन सा है। यहाँ तो सिर्फ पूछ रहा है कि सबसे पूर्वी कौन सा है, तो आप बलिया लगा दिए, लेकिन यही थोड़ी पढ़ना है, क्योंकि आर ओ आर ओ दो हज़ार सत्रह में आया है पूर्वी, पूछ ले सबसे उत्तरी कौन है, तो सबसे उत्तरी कौन सा है, ये लाइन अगर ड्रा करते हो यहीं पे आएगा शामली, वो सॉरी सहारनपुर। तो सहारनपुर क्या है, ये सबसे आपका उत्तरी है, सब नॉर्थ में है सबसे। आप पूछेंगे ये ललितपुर हम लगाएं कि ये सोनभद्र लगाएं सबसे दक्षिण में, तो क्या लगाएंगे आप, ललितपुर लगाएंगे सोनभद्र लगाएंगे। यहाँ भी हम एक लाइन ड्रा करते हैं, किसको लेकर, हम ललितपुर को ले लेते हैं और एक लाइन ड्रा करते हैं, देखते हैं ये देखिए यहीं से हम लेकर एक लाइन ड्रा करते हैं तो क्या है, लाइन तो हो, लेकिन यहाँ पर जो इतना एरिया है, इतना एरिया बच गया। जब इतना एरिया बच गया तो मतलब क्या कर सकते हैं कि जो सोनभद्र है ये सबसे साउथ में है, ठीक है, सबसे साउथ में सबसे क्या है ये सोनभद्र, सबसे दक्षिणी जिला कौन सा है, सोनभद्र है। ललितपुर मत लगाइएगा, सोनभद्र, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका बलिया हो जाएगा, उत्तर में सहारनपुर, सबसे दक्षिण में सोनभद्र, सबसे पश्चिम में शामली, सबसे उत्तर पूरब में बलिया, ठीक है, बलिया तो दिया ही। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। और देखिए निम्नलिखित जिलों में भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से सही आरोही क्रम में लिखिए। आरोही मतलब पहले सबसे छोटा लिखना है, फिर इससे बड़ा थोड़ा सा लिखना है, इससे और बड़ा लिखना है, इससे और बड़ा लिखना है, ऐसे लिखना है। तो सबसे छोटा से सबसे बड़ा के बीच में अगर हम देखते हैं तो किसका है, तो हम यहाँ पर जितने भी दिए हैं कुछ देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए जब इस टाइप के क्वेश्चन आ जाए, मेंस में 2015 में आया हुआ है। देखिए जो आपके लगभग ये बुंदेलखंड एरिया से लगे हुए हैं, इनका एरिया बड़ा ही है, ठीक है। अगर सिर्फ हम महोबा को छोड़ दिया जाए तो लगभग सबका एरिया क्या है, बड़ा ही है, जो मतलब मध्य प्रदेश के साथ लगे हुए हैं। तो यहाँ पर क्या है, अगर बड़ा पूछ रहा है लास्ट में तो यहाँ सोनभद्र ही सबसे बड़ा है, यहाँ भी है, तो ये दोनों तो अपने आप में ये कट जाएगा, ठीक है। वहाँ पर मान लीजिए आपको नहीं आ रहा है, अब क्या करेंगे, गौतम बुद्ध नगर या बाराबंकी, तो गौतम बुद्ध नगर ही छोटा है, ठीक है। ये देखिए गौतम बुद्ध नगर, बाराबंकी तो यहाँ पे है फैजाबाद के पास, मतलब अयोध्या के पास, क्या है यहाँ है फैजाबाद है ना, यहाँ पर यह बाराबंकी देखिए बहुत बड़ा है ये, ठीक है। तो बाराबंकी नहीं लेंगे, गौतम बुद्ध नगर, फिर बाराबंकी, फिर मिर्जापुर, फिर सोनभद्र आएगा, ठीक है। ये देखिए मिर्जापुर है, इसके बाद सोनभद्र, ये मिर्जापुर और ये सोनभद्र, ठीक है। तो ये मिर्जापुर भी काफ़ी बड़ा है, ठीक है, जो मिर्जापुर, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्या है, गौतम बुद्ध नगर, फिर बाराबंकी, फिर मिर्जापुर, फिर सोनभद्र, यही आपका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। मेंस का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, याद रखेंगे। सबसे छोटा गौतम बुद्ध नगर है, फिर बाराबंकी। देखिए जब आप इस टाइप के क्वेश्चन देखा करिए कि जो दिल्ली के आसपास के ज़िले हैं वो कंपेयर टू इस साइड के जो ज़िले हैं, अगर देखा जाए तो इस साइड के मतलब ये बुंदेलखंड एरिया के इस साइड के ज़िले इन सबसे छोटे ही, इन सबसे बहुत छोटे हैं। छोटे तो इस साइड के से भी हैं, ठीक है, पूर्वांचल इस साइड के, ठीक है, जहाँ पर गोरखपुर है इससे भी हैं, लेकिन ये बहुत ही, इससे तो बहुत ही छोटे पड़ जाएंगे बुंदेलखंड वाले एरिया के ज़िलों के साथ, ठीक है। तो याद रखेंगे यहाँ के ज़िले सब छोटे हैं, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पर सोनभद्र से स्पर्श करती है, कितनी राज्यों की सीमाएं सोनभद्र के साथ स्पर्श करती हैं। तो देखते हैं हम सब पहले मैप में देखते हैं।
ये सोनभद्र है, कितनी राजा राज्यों के साथ? तो ये मध्य प्रदेश है, तो ये मध्य प्रदेश यहाँ भी है, तो यहाँ पर एमपी आ जाता है आपका। नीचे कौन सा आता है? नीचे आपका छत्तीसगढ़ आ जाता है, ठीक है। क्या है? छत्तीसगढ़ सोनभद्र की सीमा है। और इधर इस साइड क्या है? झारखंड आता है, ठीक है। और इस साइड क्या है? बिहार आता है। तो कैसे याद करेंगे? बार बार तीन राज्यों चार राज्यों में कंफ्यूज होंगे। अब देखिए अगर मैं लिखता हूँ सोनभद्र, लिखते सोनभद्र, तो सोनभद्र में कितने अक्षर आ रहे हैं? दो अक्षर यहाँ, दो अक्षर यहाँ, मतलब चार। तो चार अक्षरों के साथ क्या है? सोनभद्र बना है और चार ही राज्यों के साथ सीमा स्पर्श करता है। एमपी से, छत्तीसगढ़ से, झारखंड से, बिहार से स्पर्श करता है सोनभद्र। किससे? एमपी से, छत्तीसगढ़ से, झारखंड से और बिहार से। तो याद रखेंगे, ठीक है। चलते हैं, ये क्वेश्चन आपका कितने हैं? चार राज्यों के साथ सोनभद्र सीमा बनाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद चार राज्यों के साथ सीमा से लगा हुआ है? तो सोनभद्र में चार अक्षर है, तो यही लगाइए सोनभद्र। चार चार अक्षर तो इसमें भी है, लेकिन अभी हमने बता दिया है क्या लॉजिक है। एक बार फिर देखते हैं, सोनभद्र इधर एमपी से लगा है, इधर नीचे छत्तीसगढ़ से लगा है, इधर झारखंड से लगा है, इधर बिहार से लगा है, ठीक है। चार राज्यों। अब देखिए सोनभद्र का मुख्यालय पूछ सकता है, तो इसका मुख्यालय राबर्ट्सगंज है, ठीक है। राबर्ट्सगंज इसका मुख्यालय है, याद रखेंगे। क्या है? राबर्ट्सगंज इसका मुख्यालय है। देखिए नेक्स्ट देखते हैं, नोएडा उत्तर प्रदेश के किस जिले में अवस्थित है? तभी हमने बताया कि नोएडा उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है, तो नोएडा उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? गौतम बुद्ध नगर। अगर मैं पूछूं नोएडा को इंग्लिश में पूरा फुल फॉर्म में क्या कहते हैं, ये लिख लीजिए, कभी पूछ सकता है। न्यू ओखला, याद रखेंगे, new Okhla industrial industrial development development authority, ठीक है। आप मेरे साथ इस पूरे सीरीज में जुड़ जाइए, मैं प्रॉमिस करता हूँ एक भी क्वेश्चन उत्तर प्रदेश स्पेशल से आपका गलत नहीं होने दूंगा, ठीक है। अभी काफ़ी चीज़ें आपको बताना है यहाँ पर, ठीक है। अभी तो ये आज फर्स्ट लेक्चर है, इसी फर्स्ट लेक्चर में मैं आपको काफ़ी चीज़ें याद करवा दूंगा। मेरा एक ही मकसद रहता है कि आपको इसी वीडियो में ही याद करवा दें, पढ़ाने का कम, याद करवाने पर मैं ज़्यादा फोकस करता हूँ, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा? गौतम बुद्ध नगर हो। नोएडा उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? गौतम बुद्ध नगर। उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित जनपदों में से कौन क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से अब देखिए यहाँ पर हापुड़ तो दिया नहीं है, तो आपको पता रहना चाहिए कि कौन सा सबसे छोटा है। तो यहाँ पर वाराणसी पहले देखते हैं कितना है, 1535 वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। अब जौनपुर कितना है? 4038 वर्ग किलोमीटर है। प्रयागराज कितना है? 5482 वर्ग किलोमीटर है।
गाजीपुर कितना है? तीन हज़ार तीन सौ सतहत्तर। तो आप हमेशा ये मत दिमाग में रखिएगा कि वाराणसी मोदी जी की कॉन्स्टिट्यूंसी है तो ये बहुत बड़ी होगी, बहुत बड़ी नहीं है, छोटी ही है। दिखा देते हैं हम वाराणसी कहाँ है। ये देखिए, ये देखिए वाराणसी इतने छोटे में है आपका, ठीक है। ये यहाँ पर वाराणसी से ऊपर देखिए सटा एक जिला है जौनपुर। देखिए जौनपुर इतना बड़ा भी ऑप्शन में भी आया है जौनपुर, ठीक है। तो जौनपुर बड़ा है। अब देखिए प्रयागराज, प्रयागराज यहाँ का कहाँ है, यहाँ पर देखेंगे, ये देखिए प्रतापगढ़ और कौशाम्बी, इलाहाबाद। अच्छा इलाहाबाद दिया है तभी प्रयागराज में ढूंढ रहा हूँ। यहाँ पर देखिए ये क्या है, ये देखिए सबसे बड़ा है, पूरी तरह सबसे बड़ा है, पाँच हज़ार चार सौ बयासी किलोमीटर मतलब वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। ये देखिए प्रयागराज दिया था और यहाँ पर गा ठीक है गाजीपुर भी दिया था ना, गाजीपुर ऑप्शन में था, हाँ गाजीपुर तीन सौ सता तीन हज़ार तीन सौ सतहत्तर। तो गाजीपुर कहाँ पर है, ये देखिए यहाँ पर आजमगढ़ के पास क्या है गाजीपुर, ठीक है। ये देखिए गाजीपुर, ठीक है, तो गाजीपुर भी है, ठीक है। तो आपको क्या बताना है कि वाराणसी सबसे छोटा जिला है इस सब में, ठीक है। जौनपुर भी बड़ा है, प्रयागराज भी, गाजीपुर में। अगर पूछा जाए इसके बाद कौन सा जिला आ जाएगा, तो इस छोटे में गाजीपुर आ जाएगा, फिर इसके बाद जौनपुर आ जाएगा, प्रयागराज सबसे बड़ा है। अब यहाँ पर देखते हैं उत्तर प्रदेश निम्नलिखित जिलों में से उत्तर से दक्षिण का सही क्रम बताइए। उत्तर से दक्षिण तक सही क्रम बताइए। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, आया था। बताइए इसमें कौन सा जिला उत्तर होगा में सबसे होगा और कौन सा नीचे होगा। पहले देखते हैं सिद्धार्थनगर। अभी हम सिद्धार्थनगर में क्या पढ़े थे, नौगढ़ पढ़े थे। इसका मुख्यालय यही बार बार पूछा जाता है, कहाँ है, नौगढ़ में। पीलीभीत से नेपाल सीमा साझा करता है, लखीमपुर खीरी से भी करता है, बहराइच से भी करता है, श्रावस्ती से करता है, बलरामपुर से, सिद्धार्थनगर महाराजगंज से, ना कुशीनगर से करता है, ना गोंडा से करता है, ना बस्ती से करता है, ठीक है, ये याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर सिद्धार्थनगर सबसे उत्तर में है, तो सिद्धार्थनगर क्या है, सबसे उत्तर में है। अब इसके नीचे क्या कौन सा ऑप्शन आपका दिया गया है, संत कबीर नगर, अंबेडकर नगर, संत रविदास नगर। तो फिर देखिए इसके नीचे क्या है, संत कबीर नगर। ये देखिए इधर संत कबीर नगर है, थोड़ा सा मैं इसको मिटाता हूँ तब ज़्यादा। ये देखिए यहाँ पर सिद्धार्थ नगर है, नीचे क्या है, संत कबीर नगर है, दो हो गया। इसके बाद कौन सा है, अंबेडकर नगर यहाँ पर है, और यहाँ पर संत रविदास नगर है यहाँ पर, ठीक है।
तो सिद्धार्थ नगर पहले आ जाएगा, फिर संत कबीर नगर आ जाएगा, फिर अंबेडकर नगर आ जाएगा, फिर संत रविदास। देखिए ऐसे मैप से अगर आप पढ़ेंगे तो आपको काफ़ी दिन तक याद रहेगा। अगर सिर्फ मैं वहाँ पर बता ही देता कि कौन सा पहले है कौन सा बाद में है तो आपको क्या होता, फिर आप उस समय तो याद हो जाता लेकिन बाद में फिर भूल जाता। अब आपको पता है कि ऊपर सिद्धार्थ नगर है, रविदास संत कबीर नगर है, अम्बेडकर नगर है, फिर संत रविदास नगर है। तो यहाँ पर सिद्धार्थ नगर, संत कबीर नगर, अंबेडकर नगर बीच में, नीचे संत रविदास नगर। तो बी ये और डी वाला आपका बी वाला सही हो जाएगा, बी। ठीक, अब यहाँ पर देखते हैं उत्तर प्रदेश राज्य का कौन सा जिला नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता। आप बताइए, अब मैं शायद ही इसको अब बताऊं क्योंकि आपको पता ही होगा कौन सा। सीतापुर। सीतापुर हम तो पढ़े ही नहीं, ये तो लखनऊ के पास पड़ता है, नेपाल कहाँ चला गया। सीतापुर ये देखिए है, ठीक है। सीतापुर ऊपर लखीमपुर खीरी आ जाता है और बहराइच आ जाता है, इसलिए नेपाल से सीमा साझा नहीं करने देते। नेपाल से सीमा साझा करने वाले राज्य एक बार देख लेते हैं। पीलीभीत है यहाँ पर, लखीमपुर खीरी है, बहराइच है, श्रावस्ती है, बलरामपुर है, सिद्धार्थ नगर है और महाराजगंज है। कुछ लोग को इरिटेट हो रहा होगा कि मैं बार बार वही बता रहा हूँ कि कौन सा है। इरिटेट मत करिए क्योंकि यहाँ पर जितनी बार रिवीजन करेंगे उतनी बार गलत होने का चांस कम हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि आता हुआ अगर क्वेश्चन गलत हो जाता है तो सबसे ज़्यादा दुख होता है, ठीक है। तो कौन सा यहाँ पर सीतापुर है जो नेपाल के साथ बॉर्डर सीमा साझा नहीं करता। उत्तर प्रदेश की सीमा रेखा भारत के कितने राज्यों से लगता है? यहाँ का देखा राज्य दिया गया है। यूपीपीसीएस मेंस का क्वेश्चन आया है, सिपाही में क्वेश्चन आया है, आबकारी यूडीए एलडीए में आया है। कितने राज्यों के साथ सीमा साझा करता है? तो कितने राज्यों के साथ? आठ राज्यों के साथ। अगर यहाँ राज्य और केंद्र शासित दोनों दे देता तब नौ हो जाता, ठीक है। तो देखते हैं कौन कौन से राज्य एक बार हम फिर देख लेते हैं। यहाँ पर क्या है, हिमाचल प्रदेश है, यहाँ उत्तराखंड है, तो एक हो गया, दो हो गया, हरियाणा तीन हो गया, ठीक है, राजस्थान, मध्य प्रदेश, यहाँ छत्तीसगढ़ आ जाता है, यहाँ झारखंड, बिहार आ जाता है, ठीक है। तो इतने राज्यों के साथ, आठ राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, ठीक है। कितने राज्यों के साथ? आठ राज्यों के साथ। उत्तराखंड एक, हरियाणा दो, राजस्थान तीन, मध्य प्रदेश चार, पाँच, छः, एक, सात और ये हिमाचल प्रदेश एक, आठ, ठीक है। तो ये याद रखेंगे, तो याद रखेंगे आठ राज्यों के साथ, और नौ अगर ले लेंगे तो यूटी भी आ जाएगा। नहीं देखते हैं निम्नलिखित राज्यों में किससे उत्तर प्रदेश की सीमा नहीं लगती? तो किससे उत्तर प्रदेश की सीमा नहीं लगती है ये बताइए। राजस्थान के साथ लगती है, तो ये देखिए राजस्थान के साथ तो किसका लग रहा है, ये देखिए आगरा का लग रहा है राजस्थान के साथ, मथुरा का लग रहा है, ये भी याद रखिए किसके किसके साथ लगती है। तो आगरा और मथुरा के साथ किसकी लगती है, राजस्थान की सीमा लग रही है, ठीक। आगरा और मथुरा जिले राजस्थान से सटे हुए हैं।
अब यहाँ पर देखते हैं, पंजाब के साथ नहीं लगती है क्योंकि हरियाणा बीच में आ जा रहा है, कहाँ से पंजाब आएगा, पंजाब इस साइड पड़ता है, हरियाणा है, ठीक है। तो यहाँ पर हरियाणा राजस्थान पंजाब के साथ नहीं लगती, ये बी वाला आपका सही हो जाएगा। अब देखो, उत्तर प्रदेश राज्य का भारत के क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा स्थान रहा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से चौथा ही स्थान है। पहले पे कौन सा है? राजस्थान है, दूसरे पे है एमपी है, तीसरे पे महाराष्ट्र है, चौथे पे है यूपी अपना, ठीक है। अब यहाँ पर देखें, निम्नलिखित कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित है? अब देखिए बुंदेलखंड के बारे में थोड़ा सा हम पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि बुंदेलखंड से बार बार क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो देखिए कौन सा जिला क्या कर रहा है, कौन सा जिला बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित है, तो कौन सा जिला है अब पहले हम देखते हैं यहाँ पर, ये देखिए अब बुंदेलखंड एरिया में कितने ज़िले पड़ते हैं पहले ये हम देखते हैं। तो आपसे अगर कोई पूछे कि बुंदेलखंड में कितने राज्य वो जनपद आते हैं, कितने ज़िले आते हैं, डिस्ट्रिक्ट कितने आते हैं, तो क्या बताएंगे आप? कितने डिस्ट्रिक्ट? सात डिस्ट्रिक्ट आते हैं। अब सात डिस्ट्रिक्ट वो है कौन, वो चलते हैं हम देख लेते हैं। पहला डिस्ट्रिक्ट आप याद करेंगे ललितपुर, ठीक है। ये जितना एरिया आपको दिख रहा है ये सब क्या है, बुंदेलखंड का। तो ललितपुर किस में आता है? बुंदेलखंड एरिया में आता है। ललितपुर के बाद कितना किसको देखेंगे? झांसी देखेंगे। झांसी बुंदेलखंड एरिया में आता है। झांसी के बाद कौन सा देखेंगे? महोबा देखेंगे। महोबा बुंदेलखंड एरिया में आता है। हमीरपुर बुंदेलखंड एरिया में आता है, ठीक है। बांदा कौन सा एरिया में आता है? बुंदेलखंड एरिया में आता है। चित्रकूट किस एरिया में आता है? बुंदेलखंड एरिया में आता है। कितने हो गए? एक हो गया, दो हो गया, तीन, चार, पाँच और छः। एक राज्य और बच रहा है, कौन सा? जो बुंदेलखंड एरिया में आएगा वो कौन सा बच रहा है आपका? झांसी भी हो गया, ये चित्रकूट भी हो गया, हमीरपुर भी हो गया, हाँ जालौन बच रहा है, कौन सा? जालौन। तो जालौन कहाँ है? ये देखिए यहाँ पर है, ये देखिए मध्य प्रदेश ना, ये यहाँ जालौन, तो ये जालौन भी याद रखेंगे। तो ये जो सात ज़िले हैं ये बुंदेलखंड एरिया में आते हैं। कौन कौन से एक बार फिर देख लीजिए, ताकि आपसे कोई भी पूछे, एग्जामिनर पूछे, इंटरव्यूअर पूछे, आप बता दीजिए, ठीक है। कौन कौन सा? पहला एक जालौन याद रखेंगे, झांसी याद रखेंगे, ललितपुर, तो तीनों याद रखेंगे, जालौन, झांसी, ललितपुर, हमीरपुर, महोबा, तीन दो पाँच हो गया, बांदा हो गया और चित्रकूट हो गया। ये सात ज़िले जो हैं ये इसी ये, ये सात ज़िले कौन से हैं? बुंदेलखंड एरिया वाले ज़िले, मतलब बुंदेलखंड मतलब यहाँ पर सूखा ज़्यादा पड़ता है, ठीक है।
तो उत्तर प्रदेश का बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित कौन सा है? तो ये आपका महोबा है, ठीक है। ये देखिए महोबा यहाँ पर है, महोबा। तो महोबा कौन सा है? उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड जिले से संबंधित है। अब बुंदेलखंड के आर्थिक क्षेत्रफल में जनपदों की संख्या कितनी है? तो जनपदों की संख्या कितनी है? तो सात जनपद हम बताए हैं। कौन कौन सा, एक बार फिर देखते हैं। जालौन, झांसी, ललितपुर, महोबा, हमीरपुर, ठीक है, बांदा, चित्रकूट। ये आपके कौन से हैं? बुंदेलखंड एरिया में आते हैं। सातों याद रखिएगा, कोई भी पूछे आंख बंद करके बताइए, बताइए जालौन, झांसी, ललितपुर बताइए, बीच में जो हमीरपुर, महोबा बता दीजिए और इधर दो बांदा, चित्रकूट बता दीजिए, बस, ठीक है। कोई भी पूछे एक बार आंख बंद करके पूछ, बता, अपने खुद से पढ़िए कि जालौन, झांसी, ललितपुर, हमीरपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट, ठीक है। आप सब बने रहिए, मैं आपको क्लास में ही पूरी तरह से याद करवाने की कोशिश करूंगा ताकि दोबारा ना पढ़ना पड़े। उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र आद्य अल्प की प्राचीनतम शैलों से बना है? कौन सा ऐसा क्षेत्र है जो आद्य अल्प के प्राचीनतम शैलों से बना है? तो वो कौन सा है? बुंदेलखंड का एरिया है, ठीक है, जो मध्य प्रदेश के साथ। तो एक बार फिर हम देख लेते हैं, चित्रकूट, बांदा इधर से चलेंगे, हमीरपुर और महोबा ये, और झांसी, जालौन, ललितपुर, ये सब बुंदेलखंड एरिया के हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, बताइए कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है। तो लखीमपुर खीरी क्या कह रहा है? अधिकतम भौगोलिक क्षेत्रफल है लखीमपुर खीरी का, एकदम सही है। ये देखिए लखीमपुर खीरी है, इसका अधिकतम भौगोलिक क्षेत्रफल है। नेपाल के साथ बॉर्डर शेयर करता है, पीलीभीत भी नेपाल के साथ, बहराइच भी नेपाल के साथ, श्रावस्ती भी, बलरामपुर भी, सिद्धार्थनगर भी, महाराजगंज भी बॉर्डर शेयर करता है। तो आप अब आप तो शायद ही भूल लेंगे, ठीक है, कि नेपाल के साथ कौन सा बॉर्डर शेयर नहीं करता, कौन करता है। सोनभद्र अधिकतम वन आच्छादित क्षेत्रफल, सही कर रहे हैं, सोनभद्र में सबसे ज़्यादा वन आच्छादित क्षेत्रफल है यूपी में देखा जाए। सीतापुर का है सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला, तो कह रहे हैं सर्वाधिक अनुसूचित जाति मतलब इसमें क्या पूछा था, कौन सा सही नहीं है, ठीक है। तो ये आपका, तो यह अनुसूचित जाति मतलब एससी, एससी की आबादी सबसे ज़्यादा कहाँ है? तो सीतापुर में है, एकदम ये सही है, ठीक है। और इस संत रविदास न्यूनतम वन आच्छादित क्षेत्रफल, सबसे कम वन आच्छादित क्षेत्रफल, तो ये भी सही है, ये सीतापुर वाला भी सही है, ठीक है। तो इसमें पूछ क्या रहा था, नहीं है, कौन सा सुमेलित नहीं है। तो इसमें लगभग तो सभी सुमेलित हैं। तो अगर यहाँ पर सी वाला देखा जाए तो सी वाला भी सही है, तो यहाँ पर लगभग सभी सही है, मुझे तो कुछ गलत नहीं लग रहा। लखीमपुर खीरी सर्वाधिक भौगोलिक क्षेत्रफल, सोनभद्र अधिकतम वन आच्छादित क्षेत्रफल, ये भी सही है। अधिकतम वन आच्छादित क्षेत्रफल किसका है? सोनभद्र का है। सीतापुर सर्वाधिक अनुसूचित जाति, हो सकता है यहाँ पर जनजाति लिखना भूल गया हो, ठीक है। तो सीतापुर ये भी अगर इसके हिसाब से देखा जाए तो ये भी सही है, सबसे ज़्यादा सीतापुर में ही है अनुसूचित जाति। संत रविदास न्यूनतम वन आच्छादित क्षेत्रफल संत रविदास नगर, तो ये भी सही, मुझे सब सही लग रहा है, ठीक है। आपको अगर कुछ गलत लग रहा हो तो बताइएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है, या कुछ मैं देख नहीं पा रहा हूँ, ठीक है, मुझे तो दिख रहा है सब कुछ सही। अब देखिए, उत्तर प्रदेश के किस शहर को पूर्व का ग्रास के नाम से जाना जाता है? तो उत्तर प्रदेश के किस शहर को पूर्व के ग्रास के नाम से जाना जाता है, ये बताइए। तो उत्तर प्रदेश के कन्नौज के शहर को याद रखिएगा, कन्नौज के शहर को पूर्व के ग्रास के नाम से जाना जाता है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। हर्षवर्धन के समय में ये कन्नौज का जो चरमोत्कर्ष था ये चरम पर था, ठीक है, याद रखेंगे कन्नौज का। देखिए कन्नौज में किस लिए प्रसिद्ध है कन्नौज प्रेजेंट टाइम में, तो कन्नौज वर्तमान में अगर वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की बात करें तो इत्र के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। यहाँ का इत्र पूरे विश्व में प्रसिद्ध है, ठीक है, अपने इत्र व्यवसाय के लिए और तंबाकू के लिए भी ये मशहूर है, ठीक है, तंबाकू और इत्र के लिए ये मशहूर। यहाँ कौन सी भाषा बोली जाती है? कन्नौजी भाषा बोली जाती है। अब पूछेंगे कन्नौज है कहाँ, मैप में दिखाइए, तो ये देखिए कन्नौज कहाँ है आपका, ये यहाँ पर औरैया है, औरैया के ऊपर ये कन्नौज है, ठीक है। तो कानपुर देहात से सटा ही हुआ है कन्नौज, ठीक है। यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में कौन सा जिला बुंदेलखंड का हिस्सा है? अभी बताइए कौन सा जिला बुंदेलखंड का हिस्सा है? चंदौली, औरैया, महोबा, एटा। अभी हमने क्या बताया? महोबा, ठीक है। एक बार हम फिर पढ़ लेंगे बुंदेलखंड के कौन कौन से हिस्से हैं। ललितपुर है, झांसी है, जालौन है, हमीरपुर है, महोबा है, बांदा है, चित्रकूट है। ये सातों जिले आपको याद करना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं नंगा पर्वत, नंदा देवी, कंचनजंगा, इसको मिलाना है। अब असिस्टेंट अकाउंटेंट में आया हुआ है तो इसको मिलाइए कौन सा आपका सही है, ठीक है। तो नंगा पर्वत कहाँ पर है? तो नंगा पर्वत कहाँ पर है? तो ये सबसे देखते नहीं वहाँ पर नंगा पर्वत से वो जो जहाँ से ब्रह्मपुत्र गिरती है नामचा बरवा, तो वहाँ तक लिया जाता है। तो नंगा पर्वत कहाँ है? जम्मू कश्मीर में है, ठीक है। नंदा देवी कहाँ? तो उत्तराखंड में है। कंचनजंगा सिक्किम में है, ठीक, कंचनजंगा सिक्किम में है, नंदा देवी उत्तराखंड, नंगा पर्वत जम्मू कश्मीर में है। तो बी वाला इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, बुंदेलखंड नामक क्षेत्र निम्नलिखित किस, किस सीमा के अंतर्गत आता है? बुंदेलखंड वाला जो क्षेत्र है, अभी हमने बताया कि जो जो बुंदेलखंड वाला क्षेत्र किस सीमा के अंतर्गत आता है, तो मध्य प्रदेश ही तो इसमें है। तो किसके कौन से सीमा आ जाएगा इसमें? तो इसमें आ जाएगा उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश की सीमा के अंतर्गत आता है। ठीक है, तो ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर राजस्थान दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, बिहार दिख रहा है, नहीं, कुछ नहीं दिख रहा, सिर्फ मध्य प्रदेश दिख रहा है और यहाँ उत्तर प्रदेश दिख रहा है। यही क्वेश्चन कहाँ पे आया था? लोअर के एग्जाम में शिफ्ट सेकंड में आया था। कितना सिंपल क्वेश्चन था, देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन। ठीक है, आप मेरे साथ बने रहिए, हम आपको एक एक चीज़ें मैप से करवा दूंगा, क्योंकि मैं हर चीज़ मैप से करवाना पसंद करता हूँ, क्योंकि इसलिए क्योंकि मैप से ज़्यादा आप कैप्चर कर पाते हैं। तो जहाँ ज़्यादा कैप्चर कर पाएँ सिंपल मेथड से, वही आप पढ़ा करिए। ठीक है, क्योंकि बहुत चीज़ें पढ़ने से कुछ कोई लाभ नहीं होता, क्योंकि बहुत चीज़ें पढ़ने का मतलब है कि आप पूरी तरह से भूल जाएंगे। कितना भी चीज़ें पढ़िए, सिर्फ सिंपल मेथड से पढ़िए बस। जैसे हम आपको पढ़ाते हैं हैंड रिटन नोट्स वाला, कितना सिंपल मेथड से मैं पढ़ा देता हूँ। उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर स्थित है? उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर, पहले हम मैप में देखते हैं। हम देखिए बिहार और उत्तर प्रदेश की सीमा पर, तो यहाँ पर चंदौली भी है, ठीक है, गाजीपुर भी है, बलिया भी है, देवरिया भी है, कुशीनगर भी है। तो मतलब कितने ज़िले आ गए। अगर सोनभद्र भी यहाँ देखिए इतना लगा हुआ है, ठीक है। तो ये सब कित, कितने ज़िले हैं? ये सब बिहार से सटे हुए हैं, ठीक है। कुशीनगर, देवरिया, बलिया, गाजीपुर, चंदौली, सोनभद्र, ठीक है। अब देखते हैं ये क्या कहना चाह रहा है यहाँ पर कि कौन सा ज़िला उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर है। तो ये कौन सा है? बलिया दिख रहा है इसमें, ये है बांदा, तो आपका बुंदेलखंड एरिया में चला जाता है। बुलंदशहर कहाँ है? ये बुलंदशहर ये यहाँ वाला है, गाजीपुर, ये गाजियाबाद के आसपास है। ये देखिए बुलंदशहर गौतम बुद्ध नगर के आसपास, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं उत्तर प्रदेश निम्नलिखित में से कौन सा जिला इस राज्य के अन्य जिलों से घिरा हुआ यानी किसी भी अन्य राज्य और देश के साथ सीमा साझा नहीं करता। अब देखिए इसमें सोचिए क्या कह रहा है, मतलब का इसमें कहने का इनका मतलब है कौन सा एक बीच में है जो किसी और राज्य से या देश से नहीं जा रहे हैं। अब देखिए हम सहारनपुर देखते हैं। अगर सहारनपुर की बात करें तो ये राज्य से जा रहे हैं, हरियाणा से भी जा रहे हैं, उत्तराखंड से भी जा रहे हैं, इधर हिमाचल प्रदेश से भी जा रहे हैं, ठीक है।
तो सहारनपुर तो हट गया, यहाँ पर होगा नहीं। अब देखिए देवरिया की बात करते हैं, तो देवरिया कहाँ पर है? ये देखिए देवरिया यहाँ पर। ये तो अगर देश नहीं किसी और देश से, लेकिन ये बिहार से तो राज्य से, किसी राज्य से सीमा साझा की कर रहे हैं, तो ये भी हमको नहीं करना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ललितपुर कह रहा है, तो ललितपुर क्या है? मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा करता है, ठीक है, याद रखेंगे ललितपुर मध्य प्रदेश के साथ, ठीक है, तो ये भी हट गया आपका। लेकिन हरदोई की बात करें, कह रहा है कौन सा जिला राज्य के अन्य जिलों के साथ घिरा हुआ है, लेकिन क्या है, अन्य राज्य या देश की सीमा के साथ नहीं साझा करता। अब देखिए हरदोई की बात करते हैं, सीतापुर के आसपास है हरदोई। ये देखिए हरदोई यह है, तो हरदोई क्योंकि ना नेपाल के साथ साझा कर रहा है, ना मध्य प्रदेश के साथ, ना किसी राज्य के साथ, लाइक उत्तराखंड, लाइक हरियाणा, किसी के साथ नहीं, ठीक है। तो हरदोई ही इसका आंसर है। कितना अच्छे से क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, आपके पेपर में। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? हरदोई है, ठीक है। हरदोई का इनका कहने का मतलब आंसर क्वेश्चन का है कि कौन सा ऐसा जिला है जो किसी और राज्य के साथ न सीमा साझा करता है, न किसी देश के साथ सीमा साझा करता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन से जिले की सीमा मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा नहीं करता। तो कौन सा मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा नहीं करता है, तो वो कौन सा है मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा नहीं करता? तो एक बार फिर देखते हैं, सोनभद्र कर रहा है, मिर्जापुर कर रहा है, आपका इलाहाबाद भी कर रहा है, चित्रकूट भी कर रहा है, बांदा भी कर रहा है, महोबा भी कर रहा है, ठीक है, झांसी भी कर रहा है। ये हमीरपुर देखिए थोड़ा सा लगा हुआ है, ये ललितपुर कर, कर रहा है और मध्य प्रदेश भी कर रहा है। तो कितने मतलब ज़िले हैं तो ये मध्य प्रदेश के साथ, तो एक बार गिनते हैं, देखते हैं, पूछ हो सकता है पूछ ले कि कितने ज़िले के साथ सीमा करता है मध्य प्रदेश, तो हम एक बार गिन ही लेते हैं, ठीक है, तो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। तो चलते हैं, हम गिन लेते हैं, पहले इसको मिटाते हैं, नंबरिंग करने होगा, ठीक है। तो यहाँ पर पहले हम क्या करते हैं, आगरा को लिखते हैं, एक ज़िले के साथ मध्य प्रदेश सीमा साझा करता है। ये देखिए आ रहा है आगरा, ठीक है, आगरा करता है। इसके आगरा के बाद कौन सा करता है, दूसरा इटावा करता है। याद रखिएगा कभी भी पूछ सकता है, ठीक है, कितने ज़िलों के साथ से। तीसरा है जालौन करता है, चौथा क्या है, झांसी करता है, पांचवा क्या है, ललितपुर करता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं महोबा करता है, छठवां हो गया, ठीक है। बांदा करता है, ये यहाँ हमीरपुर नहीं आएगा, ये पूरी तरह से ये इधर आ गया है, ठीक है। ये क्या है, सातवां करता है। चित्रकूट क्या है, आठवां करता है। इलाहाबाद नौ करता है, ठीक है। मिर्जापुर दस करता है, सोनभद्र ग्यारह करता है, ठीक है। तो हमको तो ग्यारह ही दिख रहा है, ठीक है।
तो इतना याद रखेंगे। अब देखिए आपके क्वेश्चन में क्या पूछा गया था कि कौन सा जिला मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा नहीं करता है, तो कौन सा जिला है? ये अलीगढ़। अभी अलीगढ़ हमने पढ़ा ही नहीं, अलीगढ़ कहाँ पर है ये देखते हैं, अलीगढ़ कहाँ है। तो यहाँ पर क्या है, अलीगढ़ देखिए यहाँ ऊपर है। तो ये क्या है, हरियाणा के साथ जा रहा, सीमा साझा कर रहा, लेकिन ये मध्य प्रदेश के साथ नहीं। तो चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। उत्तर प्रदेश की भौगोलिक सीमा सर्वाधिक राज्यों के साथ स्पर्श करते हैं, निम्नलिखित में कौन सा राज्य इसमें शामिल नहीं है? तो उड़ीसा के साथ हमारा कोई सीमा नहीं साझी करता, उत्तराखंड के साथ साझा करता, मध्य प्रदेश के साथ, झारखंड के साथ, बस इतना ही याद। अब देख ले, लेते हैं कौन कौन सा उत्तराखंड के साथ सीमा साझा करता है, कौन कौन सा ये उत्तराखंड के साथ देखते हैं। हर चीज़ देखना चाहिए, ठीक है, मतलब कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। पीलीभीत कर रहा है, बरेली कर रहा है, रामपुर, मुरादाबाद, बिजनौर, ये मुजफ्फरनगर कर रहा है, सहारनपुर कर ही रहा है। तो इतने आपके उत्तराखंड के साथ सीमा साझा कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, मध्य प्रदेश तो अभी देखे ही हैं, झारखंड देख लेते हैं। झारखंड के साथ कौन सा सीमा साझा करता है, तो झारखंड के साथ सिर्फ यही सोनभद्र आपका सीमा साझा कर रहा है, ठीक है, और तो कोई है ही नहीं यहाँ पर। तो झारखंड के साथ कौन सा है, सोनभद्र, जिसकी राड-, राबर्ट्सगंज मुख्यालय है, ठीक है। तो आज सिर्फ इतना ही, लगभग हम ऐसे ही सभी क्वेश्चन आपको करवाने वाले हैं, ठीक है। मैप के थ्रू जितने भी क्वेश्चन मैं लाऊंगा सब कुछ मैप के थ्रू लाऊंगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।